चलिए आज बना लेते हैं दो मिनट में बनने वाला ये इंस्टेंट चटपटेदार स्नैक। जी हाँ, इसको हमने बहुत ही कम टाइम के साथ साथ बहुत ही कम सामानों के साथ भी बनाया है और जो भी सामान लिया है वो सारे के सारे सामान जो आपके किचन में पहले से ही मौजूद होंगे। जी हाँ, कोई भी सामान आपको बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये एक ऐसा स्नैक है जो कि आप घर में छोटा मोटा कोई फंक्शन हो, कोई पार्टी हो, बर्थडे पार्टी हो या फिर बच्चों की, या फिर कुछ खाने का ना भी मन कर रहा हो, घर में खाना बनाने का भी मन ना कर रहा हो ना, तो आप इस चटपटे नाश्ते को दो मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं और अपनी भूख को भी मिटा सकते हैं। ये इतना टेस्टी कुरकुरा चटपटा नाश्ता बन करके तैयार होगा कि आप हैरान हो जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel Zaika Apne Ghar Ka में मैं ज्योति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, सबसे पहले हम यहाँ पर उबले हुए आलू लिए हैं, चार से पाँच आप मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू ले लीजिए, उनको बढ़िया से मैश कर लीजिए। ये देखिए मैं हाथों की सहायता से कर रही हूँ, आप चाहे तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं, टोटल आपकी चॉइस के ऊपर है या फिर आप जैसे ठीक समझें। तो सारे के सारे आलू को हम बढ़िया से इस यहाँ पर फोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से जो भी गुठली वगैरह होंगी ना, सबको मैश करते हुए चले जाएंगे। ये देखिए आलू को हम लोग सब फोड़ चुके हैं, मैश कर चुके हैं। अब इसमें अपने मनपसंद की वेजेस डाल दीजिए, जैसे कि प्याज हुआ, गाजर हुआ, शिमला मिर्च हुआ। यहाँ पर मैं ले रही हूँ प्याज, गाजर, थोड़ा सा कुटा हुआ अदरक और बारीक कटी हुई हरी मिर्चें हैं और फिर लास्ट में मैंने लिए शिमला मिर्च। जो भी वेजेस आप डालिए, ध्यान रखिए बस उन वेजेस को ना थोड़ा बारीक बारीक करके डालिएगा, ठीक है। लास्ट में थोड़ा सा हम हरा धनिया का पत्ते डालेंगे और कुछ बेसिक से मसाले डाल लेते हैं, जैसे स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे हम लोग यहाँ पर और थोड़ा सा डालेंगे हम यहाँ पर चाट मसाला, चटपटा सा फ्लेवर आना चाहिए। थोड़े से मैंने डाले हैं आधा चम्मच के करीब चिली फ्लेक्स और आधा छोटा चम्मच ही मैंने यहाँ पर डाला है मोटी कूटी हुई यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर और आधा कप मैंने यहाँ पर लिया है ब्रेड क्रम। जी हाँ, ब्रेड क्रम से बहुत ही कुरकुरा नाश्ता हमारा बन करके तैयार होगा। ध्यान रखिए सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स होना चाहिए ताकि एक भी चीज़ कहीं भी मिक्स होने के लिए ना रह जाए। हर चीज़ हमारी मसाले वगैरह जो हैं, वेजिस वगैरह जो है, आलू में बढ़िया से मिक्स हो जाए। आपके पास अगर कोई वेजिस ना हो तो वो आप स्किप कर सकते हैं, कोई अगर आपकी वेजिस रह गई हो तो वहाँ पर वो ऐड भी कर सकते हैं। किसी क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं, किसी की क्वांटिटी को आप स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है। टोटल आपकी चॉइस के ऊपर है। बस इतना हो जाए कि जो आलू का मिक्सचर है ये बंधने लग जाए, ये देखिए इकट्ठा होने लग जाए, बस इतना ही हमको यहाँ पर आलू को सेट करना है। अगर आपका आलू सेट ना हो रहा हो फिर भी गीला गीला हो तो आप इसमें ब्रेड कर ब्रेड क्रम की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं।
साइड में हम लोग यहाँ पर ब्रेड क्रम ले लेंगे थोड़े से और हाथों में इस तरीके से थोड़ा पोस सा पोषण लेंगे और इसको हम सिलेंडर के आकार में इस तरीके से घुमाते हुए एक शेप दे देंगे। ये देखिए, मैंने इस तरीके से यहाँ पर लंबे में रखा है। आप चाहें तो गोल में रख सकते हैं, चकोर में रख सकते हैं या फिर टिक्की की शेप दे सकते हैं। एज़ you wish, जैसा आप चाहें आप उसको वैसी शेप दे सकते हैं। अब बढ़िया से इसको हम ब्रेड क्रम में कोट करेंगे। बढ़िया सी कोटिंग आनी चाहिए ब्रेड क्रम की, ताकि तेल में जाते ही बढ़िया कुरकुरा हमारा स्नैक बन करके तैयार हो। लग रहा ना कितना बढ़िया। इसी तरीके से मैं यहाँ पर जो है सारे के सारे अपने नाश्ता बना करके तैयार कर लूँगी। गाइस ध्यान रहे, अगर आपका आलू गीला होगा, ब्रेड क्रम कम डले होंगे तो ये नाश्ता जो है तेल में जाके ऑयली बन सकता है। इसलिए ध्यान रखिए आलू का जो मिक्सचर है, टेक्सचर है, वो बिल्कुल भी गीला गीला नहीं होना चाहिए। तेल बढ़िया से यहाँ पर गर्म हो चुका है, मैंने पहले से ही तेल चढ़ा दिया था और जो नाश्ता बना के तैयार किया ना, बस बढ़िया से इनको हम अब यहाँ पर फ्राई करेंगे। फ्राई एकदम हाई फ्लेम पर करना है हमको, ठीक है। एक एक करके डालते जाइए दूरी की सहायता से और दो से तीन सेकंड के बाद ही आप इनको पलटना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि ब्रेड क्रम है, कुछ इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा हमको इसको फ्राई करने में और बहुत ही कम तेल में इसको फ्राई भी आप कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे मैंने पलटा, कितना प्यारा सा सुनहरा सा कलर आना शुरू हो गया है हमारे नाश्ते में। तो कितनी बढ़िया बात है ना, एक तो अपनी मनपसंद की वेजेस डालिए और बस शेप देना स्टार्ट कीजिए और इनको फ्राई कर लीजिए। तो बन गया ना एकदम इंस्टेंट नाश्ता। तो बस इनको अच्छा सा सुनहरी सा कलर आने तक फ्राई कीजिए और एक एक करके एक जाली पर इसको निकाल लीजिए, ताकि कोई भी एक्सेस ऑयल सारा का सारा नीचे चला जाए, या फिर एक टिश्यू पेपर पे भी आप इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, कलर कितना प्यारा है और क्रंचीनेस आपको देखने से ही पता चल रही होगी कितना क्रंची हमारा ये नाश्ता बन करके तैयार होगा। देखने भर से ही पता चल रहा है। अब जब आप दूसरा यहाँ पर बैच डालें, ध्यान रखें कि तेल का टेम्परेचर अभी एकदम लो है, इसको थोड़ा सा हाई होने दे, गर्म होने दे दोबारा तेल को, तभी आप यहाँ पर अपना दूसरा बैच डालेंगे। चलिए फ्राई कर लेते हैं, फ्राई कह रही हूँ, चलिए सर्व कर लेते हैं अपने नाश्ते को। एंड लुक एट दिस, इसकी जो लुकिंग है वो भी कितनी प्यारी आई है। देखने भर से कोई नहीं बता सकता कि आपने इसको आलू से बनाया है। इतना ज़्यादा डिलीशियस ये बन कर के तैयार हुआ है, मैं क्या ही बताऊँ। बस मैंने इसको सर्व किया है टमाटो केचप के साथ। आप हरी चटनी, शेजवान सॉस, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये नाश्ता नंबर वन है। जी हाँ, एंड लुक एट दिस, मैंने जब इसको बाइट किया ना तो बहुत ही मज़ेदार चटपटा नाश्ता बन करके तैयार हो। अंदर से देखिए फीलिंग कितनी बढ़िया लग रही है, एकदम हरी भरी। ये देखिए।
तो जल्दी जल्दी जाइए अपने घर में इसको ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको ये नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। आई होप आपको ये पसंद आई होगी और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करने में कैसी कंजूसी, नहीं भी पसंद आई है तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कर ज़रूर दीजिएगा ताकि मुझे भी पता चले कि मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरी रेसिपीज़ कैसे लग रही हैं। और इसी तरीके का प्यार आप मेरे साथ बनाए रखिए ताकि हम एक बड़ी सी फैमिली अचीव कर पाएँ। मिलूंगी अगली बार एक नई रेसिपी के साथ, एक नए वीडियो के साथ। जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, take care and bye bye guys.